दोस्तों, आज हम बात करते हैं hindu marriage act में juridiction की, कि hindu marriage act में अगर आप किसी प्रकार का कोई भी केस करते हैं, सेक्शन 9 हो, divorce हो, चाइल्ड कस्टडी हो, मेंटेनेंस हो, किसी प्रकार का कोई भी केस अगर हस्बैंड वाइफ करते हैं तो किस जगह किस स्थान पर वे केस कर सकते हैं, उसकी juridiction क्या होगी। देखिए, ये जो juridiction है ये section 19 hindu marriage act में डिफाइन की हुई है। टोटल मिलाकर इसमें 4 पार्ट्स है, लेकिन जो थर्ड पार्ट है उसका एक सब क्लोज ए भी है। इस प्रकार से टोटल मिलाकर पूरी 5 juridiction हो जाती है, पूरी 5 बातें हो जाती हैं। तो ये जानते हुए क्या बातें हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं advocate dheeraj kumar, आपका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। देखिए, सबसे पहले जो juridiction की बात आती है वो आती है कि आपकी जहां पर शादी हुई है, मतलब वो स्थान जहां पर आपने शादी की है उस जगह पर हस्बैंड या वाइफ कोई भी केस कर सकता है। लोग सोचते हैं कि जहां पर वाइफ रहती है उस जगह, या जहां सगाई कर दी वहां भी कर सकते हैं, या कोई गोद भराई की रस्म पूरी की गई हो, या फिर शादी बाद कोई फंक्शन किया हो। नहीं, शादी से मतलब है कि जहां पर फेरे लिए गए हैं, मतलब हमारी जो मैरिज सेरेमनी है, जो हमारे हिंदू अनुष्ठान हैं, वे जहां पर कंप्लीट किए गए हैं, तो जहां पर फेरे लिए गए हैं, कन्यादान किया गया, उस जगह पर जाकर आप केस कर सकते हैं। सपोज कीजिए दोनों पार्टियां Delhi की रहने वाली है, सोचती हैं कि भाई राजस्थान में जाकर किसी महल में हम शादी करते हैं, वहां पर फेरे लेते हैं, तो उसी जगह उस स्थान पर राजस्थान में केस किया जा सकता है। तो सबसे पहली कंडीशन आती है कि जहां पर आपकी शादी हुई है, जहां फेरे हुए, उस स्थान से केस किया जा सकता है। सेकंड जो आता है वो आता है रिस्पोंडेंट का, कि जहां पर अपोजिट पार्टी रिस्पोंडेंट रहता है, मतलब जहां हस्बैंड या वाइफ जो भी केस करता है उसके अपोजिट वाला जिस जगह भी रहता है। सपोज कि दोनों को Delhi के रहने वाले हैं और हस्बैंड कहीं श्रीनगर में जाकर शिफ्ट हो जाता है, तो वाइफ को श्रीनगर से केस कर सकती है, या फिर वाइफ अगर श्रीनगर जाकर शिफ्ट हो गई है या किसी और स्टेट में चली गई है तो हस्बैंड उस जगह जाकर भी केस कर सकता है कि मेरी वाइफ यहाँ पर रहती है। तो इस प्रकार से ये दो आपकी चीज़ें हो जाती हैं कि juridiction की। थर्ड जो आती है वो ये है कि जहां पर दोनों इकट्ठे लास्ट टाइम रहे हैं, मतलब दोनों ने इकट्ठे लास्ट टाइम जहां पर किसी भी स्थान पर उन्होंने निवास किया है वहां पर वे केस कर सकते हैं, केस फाइल कर सकते हैं। सपोज कीजिए दोनों Delhi के रहने वाले हैं, लेकिन अलग-अलग स्टेटों में घूमते रहे जॉब के सिलसिले में, और लास्ट में अगर कोई एक पार्टी गुजरात रही है और इसके बाद वे वापस Delhi आते हैं, किसी और स्टेट में जाकर बस जाते हैं, तो गुजरात में अगर दोनों लास्ट टाइम इकट्ठे रहे तो वहां से भी केस किया जा सकता है। इसके बाद थर्ड ए का जो मैंने बताया था कि एक अलग से ऑप्शन जोड़ा हुआ है, वो सिर्फ वाइफ के फेवर में जोड़ा हुआ है। वो कहता है कि वाइफ जहां पर भी रहती है, सिर्फ वाइफ, हस्बैंड नहीं है इसके अंदर इंक्लूड, वाइफ है और वो जिस जगह भी रहती है, जिस स्थान पर भी रहती है, उस जगह से केस किया जा सकता है। ये थर्ड ए 2003 में जोड़ा गया था, दिसंबर में एक अलग से क्लोज बनाया गया था।
तो वाइफ अगर किसी भी स्टेट में रहती है, चाहे वो दिल्ली की रहने वाली है, केरला जाकर बस गई है, तो केरला से जाकर वो केस कर सकती है। हस्बैंड इसमें ऑब्जेक्शन नहीं कर सकता, किसी प्रकार से केस को ट्रांसफर नहीं करवा सकता। हालांकि ये बात है कि कोई कहीं भी केस करे, वाइफ उसको ट्रांसफर करवा सकती है जहां पे वो रहती है। तो ऐसे में वाइफ को एक अलग से ये फैसिलिटी मिलती है, हस्बैंड को इसमें किसी प्रकार कोई भी रिलीफ नहीं मिलता है। वाइफ कहीं भी रहती है, किसी भी जगह रहती है, कहीं भी वो रिजेक्ट करती है, वहां से वो केस कर सकती है हस्बैंड के खिलाफ। फोर्थ इसमें आता है कि अगर हस्बैंड वाइफ किसी भी जगह रहते हैं, दोनों के लिए ही है, और सात साल से एक दूसरे से अलग है, मतलब सात साल से आपको पता ही नहीं है कि सामने वाला है या नहीं, और वो किसी भी अलग स्टेट में रहता हो बेशक, आप वहां से भी केस कर सकते हैं। मतलब दोनों अगर दिल्ली के रहने वाले हैं और कहीं अगर किसी दूसरे स्टेट में बस गए हैं और अपोजिट पार्टी भी किसी और स्टेट में चला गई है, तो उसमें हस्बैंड वाइफ कोई भी हो कर सकता है केस उसी जगह से जहां वो रहता है, लेकिन अगर सात साल कंप्लीट हो चुके हैं तो, वरना ये राइट सिर्फ वाइफ के पास ही है। इस प्रकार से ये पांच juridiction है जो कि डिफाइन की हुई है। इसके अलावा एक supreme court की जजमेंट भी है जो कहती है कि वाइफ अगर अपने हस्बैंड का घर छोड़कर कहीं भी किसी भी जगह रिजाइड करती है, वहां से भी केस कर सकते हैं। तो सेम टू सेम ये जो थर्ड ए है उसको डिफाइन करती है, उसी सेक्शन को करती है। इसके अलावा हस्बैंड वाइफ फर्स्ट टाइम कहीं भी रहे हो वहां पर भी केस किया जा सकता है, ऐसी भी काफ़ी जजमेंट्स है, उनको भी आप कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन मेन जो रिटर्न लिखी हुई है, लिखित में है, वे सिर्फ ये पांच चीज़ें ही हैं। दोस्तों अगर आप मुझसे किसी प्रकार कोई भी कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए मेरे नंबर nine two seven eight one three four triple two पर कॉल करके मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर मीटिंग करना चाहते हैं दिल्ली dwarka court में या supreme court में, मेरे Chamber में आकर मुझसे मीटिंग कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।